नमस्कार, आज हम लोग बना रहे हैं ब्रेड की गुजिया जो इंस्टेंटली बन जाती है, बिल्कुल क्विक एंड इजी recipe है। अगर हमारे पास टाइम नहीं होता है तो हमें यहाँ पे बिल्कुल भी मैदा गूंथने की ज़रूरत नहीं है, ना ही घंटों mawa बनाने की परेशानी उठानी है। हम ब्रेड लेंगे और ब्रेड मलाई से हम फटाफट से Instant gujhiya बनाने वाले हैं। कैसे बनाते हैं ये गुजिया, अभी हम पूरा वीडियो देखने वाले हैं। वीडियो को पसंद कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए हमने ले ली है छः स्लाइस बिल्कुल ताज़ी ब्रेड, बिल्कुल ताज़ी ब्रेड का ही इस्तेमाल करना है इसके लिए। और अब हम इसके राउंडल्स बना लेंगे, मतलब गोल गोल कट करना है। आप कोई कोकी कटर या फिर कोई टिफ़िन वगैरह ले सकते हैं और इससे गोल गोल इस तरह से ब्रेड को काटना है। जो साइड में थोड़ा बहुत रह जाता है तो उसे आप किचन सीजर की मदद से कट कर सकते हैं। और जो साइड्स निकले हैं ना, इसे भी हम यूज करने वाले हैं, इसे साइड में रखेंगे। इस तरह की छेद वाली ब्रेड बिल्कुल भी यूज नहीं करनी है, तो इसे हम हटा देंगे। जो हमने इसके साइड निकाले थे वो आधे हमने पीस भी लिए हैं, मतलब तीन से चार के साइड्स हमने पीस करके रख लिए हैं। और अब स्टफिंग तैयार कर रहे हैं तो चार बड़े चम्मच भर के दूध की मलाई हमने एक बड़े बॉल में डाल दी है और इसी में डालने वाले हम पिसी हुई चीनी। तो चार चम्मच भर के चीनी दो हरी इलायची के साथ हमने पीस ली थी, इसे इसमें ऐड कर दिया है। साथ में नारियल काफ़ी सारा और इसमें हम किशमिश बादाम डाल रहे हैं। आप अपनी इच्छा से अपनी श्रद्धा अनुसार इसमें ड्राई फ्रूट्स जितनी मात्रा में डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। अब हमने जो ब्रेड के साइड्स पीस लिए थे उसको ब्रेड क्रम बना लिया था, उसे भी इसमें डाल दिया है और डाल करके सभी चीज़ों को फटाफट से मिक्स करेंगे। तो ये हमारी स्टफिंग भी बिल्कुल क्विकली तैयार हो जाती है और बहुत बढ़िया बनती है। अब एक राउंडल हमने ले लिया है जो ब्रेड से तैयार किया था, इसे बढ़िया से बेल लेते हैं। बेलने से क्या होगा, ये पतली हो जाएगी, ऑयल ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करेगी ब्रेड और इसे हम अच्छे से आसानी से फोल्ड कर पाएंगे। इसीलिए बिल्कुल ताज़ी ब्रेड का इस्तेमाल करना और बिना छेद वाली ब्रेड का इस्तेमाल करना है हमें। इसे बढ़िया से बेल लिया, देखिए बढ़िया पतली सी हो गई है। और अब हम इसके साइड्स पे थोड़ा सा लॉक करने के लिए आटा और पानी का घोल लगाने वाले हैं। उससे पहले हमने स्टफिंग इसमें रख दी है बीच में, जितनी ईजली आई आ जाएगी उतनी रख ली। और यहाँ पे हमने आटा और पानी का घोल बना लिया है जिससे हम इस गुजिया को सील करने वाले हैं। इससे इसके साइड्स अच्छी तरह से चिपक जाते हैं। तो हम ये घोल चारों तरफ से लगा लेंगे और इसे बीच से फोल्ड करेंगे। बस जी फटाफट यह हमारी गुजिया बन करके तैयार हो जाएगी। तो स्टफिंग को थोड़ा सा अंदर की तरफ प्रेस करते हुए हमने अंदर कर लिया है और साइड्स को बढ़िया से प्रेस करके दबा लेंगे। अगर आपकी गुजिया का शेप थोड़ा सा डिसबैलेंस हो रहा है तो आप इसे कट करके ठीक कर सकते हैं। और ये बढ़िया सी गुजिया बन करके तैयार हो गई है ना, बिल्कुल ईजी और quick recipe. एक गुजिया बन गई है, दूसरी कैसे बनानी इसमें हमने पहले ही वो पेस्ट लगा लिया है जो हमने आटा और पानी से तैयार किया था। और उसके बाद इसमें हम स्टफिंग डालेंगे। बढ़िया से स्टफिंग भरनी है, स्टफिंग बाहर नहीं आती है क्योंकि हमने इसे ब्रेड के साथ में मिक्स किया है। इसे अंदर करते हुए फटाफट से इस तरह हम सारी गुजिया बना करके रेडी कर लेंगे।
तो आप देख रहे हैं ना, हमने मैदा भी नहीं गूंधा है और ना ही हमने बनाया है mawa, फिर भी ये बहुत बढ़िया गुजिया बनेगी। सारी गुजिया हमने तैयार कर ली है और इस तरह से बिना छेद वाली ब्रेड ही लेना है, नहीं तो फिर अंदर तेल चला जाएगा उसके। यहाँ तेल अच्छा गर्म कर लिया था और हम मीडियम हाई फ्लेम पे ही गुजिया फ्राई करने वाले हैं। कोई धीमी आंच की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा देर खड़े नहीं होना है क्योंकि ये ब्रेड की गुजिया है भाई, इसे हमें ज़्यादा पकाना नहीं है अंदर। सभी चीज़ें इंस्टेंटली हैं। और अब इसको पहले नीचे से थोड़ा सिक जाने दिया, जब ये सुनहली सी होने लग गई है ना तभी इसे पलटना है, बीच में छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो फटाफट इसको पलट देते हैं, दूसरी साइड भी ऐसा ही सुनहला सा सेंक लेंगे और बस ये गुजिया बन करके तैयार हो जाएगी। तो हम इसे दूसरी साइड से भी सिकने देते हैं और ये देखिए सारी गुजिया सिक चुकी है, इन्हें हम निकाल ले रहे हैं। इस तरह से हम इसमें रखते जाएंगे, इसे साइड में लगा करके निकाल लेंगे जिससे इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। और ये बढ़िया सी यमीलिशियस सी गुजिया बन करके तैयार है। है ना बिल्कुल इजी और quick recipe. ऐसे आप बनाएंगे आपकी गुजिया भी बहुत ही परफेक्ट बनने वाली, बिना मेहनत की झटपट बनने वाली। आपके पास टाइम कम है, नो प्रॉब्लम, बिल्कुल आटा गूंथने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल mawa बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस फटाफट इस तरह से आप कोई भी गुजिया बना सकते हैं कभी भी। और ये बहुत ज़्यादा डिलीशियस भी लगती है। तो ये सारी गुजिया जो मैंने ली थी उतनी बना करके तैयार कर ली है। यहाँ देखिए मैंने प्लेट में रखा है, थोड़ा सा इसे गार्निश कर दीजिए और इस तरह से आप किसी को भी सर्व करेंगे ना बहुत ही अच्छा लगेगा। साथ ही खाने में भी ये बहुत ज़्यादा डिलीशियस होती हैं क्योंकि हमने ड्राई फ्रूट्स वगैरह तो डाले ही हैं, मलाई भी डाली है, तो बस ये बहुत बढ़िया दिखती है। अब एक मैं आपको तोड़ करके भी दिखा रही हूँ कैसी बढ़िया सी स्टफिंग इसके अंदर दिख रही है।
ये गुजिया आप भी बनाइए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।